आज के इस सेशन में हम लोग जानेंगे कि MS वार्ड के अंदर में ये व्यू के अंदर में रूलर, ग्रीड लाइन, डॉकुमेंट मैप्स और थंबनिल्स इसका क्या काम होता है आज के इस सेशन में हम लोग जानेंगे कि रूलर क्या होता है, इसका हम लोग यूज कैसे करते हैं, ग्रीड लाइन क्या होता है, इसको यूज कैसे करते हैं, डॉकुमेंट मैप क्या है और थंबनिल क्या होता है तो सबसे पहले हमनों रूलर स्टार्ट करते हैं लिखता है भ्यू रूलर भ्यू दा रूलर यूज टू मेजर एड लाइन अप अब्जेक्ट इन दा डॉकुमेट्स इसको हम लोग सो और हाई रॉटन भी बोलते हैं आप रूलर पर टीक करेंगे यह देखे यहाँ पर रूलर आपको दिखता भी है फिर रूलर पर आपकी हटा देंगे तो यहाँ से रूलर गायपी हो जाएगा तो यह हमारा सिंपल सा रूलर का कंसेट होता है अब हम चाहते हैं कि बिना प्रेस सटप किये हुए सबाएं,से का सटlovर लिकन और यह देखे ही लेघ्ट रूलर का कंसेट नहीं कि हें सबButton से विखता है यह देखे ही Casta यहां पर बीच में लाएगा तो hanging इस तरह से सब लिखता है और आपको यहां पर इस type का symbol बन जाता है तो हम लोग यहां से margin भी कम कर सकते हैं तो यह हमारा margin का concept आता है आप इधर से चाहिएगा तो यह हमारा right हो गया right से देखिये हम लोग margin कम कर दिये इसी तरह से आप चाहें तो इस साइड से आपको Left से Left Margin आप कम कर लिए आप कम कर सकते को दिय करते हैं, यहाँ पर भी देखे लिखता है यह Top Margin आप चाहते हैं थोड़ा सा उसा उपर जाए, उपर से थोड़ा सा तो आप Margin यहाँ से छोड़े आप ऐसे भी margin छोड़ सकते हैं आप नीचे में आईए suppose किजिए ये देखिए ये margin है आप नीचे से उपर के तुरह पैसे margin कम कर सकते हैं तो ये हमारा top bottom margin भी आप ऐसे कर सकते हैं ये हमारा ruler का एक concept रहता है आप अगर यहां से चाहें हट जाएगा तो ये ruler आएगा तभी हम लोग इसका कांग कर सकते हैं फिर हम इसको agt undo करते हैं तो control जेट मारी है जैसा था default में आपको ऐसा दिखाई देगा अब suppose किजिए कि हम ये बना चुके हैं हम पारागर आपको कुछ changing करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि इसमें कुछ gap हो जाए इसमें कुछ gap हो जाए तो ये हम लोग पे शेकर तो करेंगे लेकिन हम चाहते हैं इसी ruler से करें यह लिगता है first line indent इसको पकर के आप ऐसे खीचेंगे यह देखिए first line आपका यहां पर आ गया तो जहां पर करसर रहेगा वहां से यह काम करेगा suppose कि जिए कि इस line को भी इसके सीध में लाना चाहते हैं तो आप यहां से जाए और फिर लिखा हुआ first line indent आप पकर के इसके line में लाइए आप जितना लाएंगे उसके हिसाब से आपको यह line का इंडेंट शित कराएं यही concept आप इस side से चाहते हैं suppose कि यहां पर करसर रखिया और right indent लिखता है यह right indent चाहेंगे और right से भी कम कर सकते हैं यह देखिया हमारा यहां से कम हुआ तो इस तरह से हम लोग margin के गुर्वर के बाद में हमसे लोग margin कम या जादा कर सकते हैं तो इसको indent बोलते हैं तो indent के हिसाब से आप इसको कम जादा करके देख सकते हैं जिस किसी को भी चाहिए आप सपोज कीजिए कि हमको यहां से चाहिए और यहां से आपको 20 से लेना है तो hanging indent भी होता है आपको ऐसे करेंगे तो पहला वाला जैसे ही रहेगा और उसके नीचे वाला आपका hanging के हिसाब से चेंज हो जाएगा उसको हम लोग hanging indent भी का सकते हैं तो यह हमारा हुआ फिर न लाना से वही first line को आप करिए तो यहां से आप first line indent को इसके सेंद्घ में और यहां लाना चाहिए आप लाना ला सकते हैं यह हमारा page में ruler का concept रहता है इसके हिसाब से लूर सकते हैं आप top bottom margin आपको यहां से पकर के विए भरागटा कर सकते हैं इसे नीचे ला सकते हैं आप य करके कर सकते हैं धुकिन इसके हिसाब से काम कर सकते हैं अभ pillars लाइट टू करे तो थ 내가 यहां पे लेघयाऊट में दिजब आते हैं उफट इन डिया राइट इन डे high रेट अब यहां से भी थोरा सा left indent बढ़ाना चाहते हैं तो देखिए आप यहां से कर सकते हैं यह देखिए आप right से भी कर सकते हैं तो यह left right indent आप page layout में आके भी indent आप कम कर सकते हैं यह लिखता है after before suppose किजिए कि हम लोग बीच में हैं इसके after before में हमको gap करना दे देखिए before थोरा बढ़ेगा और after मतलब बाद में होता है तो उसके बाद में भी आपका कमेगा बढ़ेगा यह after before indent का यहां से भी उज़ करके देख सकते हैं लिखता है indent lab specific तो यह हमारा यह view menu में ruler का concept है कि आप कै कैसे हटाएंगे और कैसे लाएंगे इसके अलावा अब grid lines होता है grid lines के बारे में लिखता है turn on grid lines to which you can align object in the document आप इसको जो ही टीक लगाएंगे तो आपको इस टाइप से आपको grid दीखेगा इसमें आपको यह तो ठीक है तो इसमें कुछी figure पे हम लोग काम करके देखते हैं तो थुरा दरी के लिए इसको हटाते हैं अब हम इसका multiple copy करते हैं और control B से 2-3 paste कीजिए तो यह हमारा कई हो गया इसको आप इसको इस line में रखिए ऐसे रखते हैं और फिर से हम लोग और एक बना लेते हैं control से यह देखिए तो हम यह देखते हैं कि हमारा यह तीनों एक line मे आया की नहीं आया ऐसे ग्रीड लाइन से कोई खास यूज नहीं है लेकिन इसी टाइप का यह तीनों पिक्चर मेरा एक line में है की नहीं यह एरेंज करने के लिए हम लोग ग्रीड लाइन का काम करके देखिए यह देखिए यह हमको दिखाता है सपोज किजिए कि इस figure को में सेट किये यह आप यहां पे रखिए अब इसी figure को आपको रखने के लिए इसके line में लाने के लिए होड़ा grid line का काम करता है आप mouse से भी setting कर सकते हैं और इस रूप से यह देखिए आप एक step करेंगे यह देखिए आपके सामने आ गया यह देखिए फिर गलत है फिर इसको आ आप mouse या mouse pointer से लाइए और arrange करके हम लोग इसमें देख लिए फिर यह देखते हैं कि यह gap कितना है इसका gap थोरा सा है इसका gap कितना है तो इस type से सही है कि नहीं यह एक line में आया कि नहीं यह इस type का work करने के लिए हम लोग grid line का का काम करते हैं फिर साब grid line हटा देजे तो यह लगता है कि एक line में है इसमें कोई difference नहीं हुआ है तो आप किसी picture पे तिक करके या multiple selection करके copy paste करके figure रहेगा तो सामने है कि नहीं है या कोई documents के sense में हम लोग इस grid line का use करके देखते हैं तो इस type से भी आप इका setting कर सकते हैं तो generally हम लोग कोई image को figure के रूप में सेंट करने प issues में लाने के लिए फुरा सा आप gap देंगे तो यह देखिए इस line में आ गया तो यह सामने सामने टेक्स्ट मिलाने के लिए भी आप काम करके देख सकते हैं कि हमारा सही है कि नहीं है तो जिसकी cbq word को suppose की जिए कि word भी आ है इसको आप इस रूप से adjust करके लाए और गिन यह जैसे एक दो तीन चार पांचे इस तरह से आप गिन करके इस line में सामने सामने आप ला सकते हैं इस टाइट से तो यह हमारा green line का concept रहता है आप लगा देजिए फिब और ङीदी आप के टिक लगाएंगे कि जितना भी ह्यडिंग हैं आपके क heightened हैं कि तना हेडिंग है वह यहां पे दिखाता है आप यहां तो डॉकुमेंट मैप के साथ थमनेल दिया हुआ है आप यहां से भी देख सकते हैं इसके अलावा आप यहां से हटा सकते हैं लगा सकते हैं तो इक भी अखों का के दिकाता हुए निय 충े हिए उन्रावा के हिरने हैं जिशा है इसको अलाबा इसी में इसे यहां पर दिया हुए ठीनल थम्नल के बारे में भी लिखता है open the thumbnail page which you can use to navigate a long document through a small picture of each page आप जो ही thumbnail में टीक लगाएंगे इस side में देखिए यहाँ पे हमारे पास कितना page है नहीं है छोटा सा picture के रूप में आपको यहाँ से दिखाता है कि आपके page में कितना page है यहाँ पेजिंग भी दिखाता है देखिए यहाँ पे total page हम लोग के पास 11-12 बतल एक गारा या बारा time का आपका page है यह एक गारा page में आपका है तो इस time से आपका thumbnail का भी काम हो जाता है तो thumbnail आप चाहें तो यहाँ से भी आप document map यूज करके देखें तो document map दिखाया और यही से हम चाहें कि thumbnail दिखाया तो हमारा thumbnail दिखाता है तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं यह चारों option view tab के अंधर में ruler, grid line, document map और thumbnail का मराता है तो इसको tick लगा के एक बार में tick लगाएंगे तो आएगा और दूसरे बार में यह हट जाएगा आप सब लगा के देख सकते हैं तो इस टाइप से आपका दिखता है तो बारी-बारी से ruler, grid line, document map और thumbnail के बारे में आज हम आपको बताएगा यह आप जाने तो यह सब practice करने का चीज़ है आप इसको practice करके देखिए तो समझ में आएगा गूडलर का क्या काम है grid line का क्या काम है thumbnail का क्या कम है और document का काम का तो आज के इस session में इतना ही रहा कि MS Word के अंदर में व्यू के अंदर में यह चारो टाइब का क्या काम है आसा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आएगा हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे वीडियो को आप लाइक कीजिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए तक कि जो ही वीडियो हम बनाएं समय समय से उसका notification आपको उसका मिलते रहेगा